Bihar सरकार अपने फजीहत को बचाने के लिए डीएमएसपी के पद का दुरुपयोग करके इस प्रकार का इलीगल बयान दे रहा है कि जनता का केवल सरकार से नहीं, अब अफसरों से भी विश्वास समाप्त हो जाए और पूरे राज्य की जनता को गुमराह कर देना बिल्कुल कहीं से ही पदाधिकारियों के लिए सही चीज़ नहीं है।
Bihar के Katihar में बिजली की मांग को लेकर विरोध प्रदर्शन कर रहे लोगों के ऊपर गोलियाँ चलती है तो Bihar विपक्ष में बैठी BJP यह आरोप लगाती है कि गोली प्रशासन की ओर से चलाई गई है। तो वहीं अब प्रशासन की ओर से बयान जारी किया गया है। Katihar के डीएम और एसपी ने बयान जारी किया है, लेकिन उस बयान के पहले Bihar के सत्तारूढ़ दल जदयू और आरजेडी का भी बयान सामने आया था। जदयू की ओर से कहा गया था कि समीक्षा की जाएगी, उसके बाद एफआईआर दर्ज की जाएगी, कार्रवाई की जाएगी। आरजेडी ने कहा था कि लाशें गिरी हैं, सबसे पहले एफआईआर होनी चाहिए, उसके बाद समीक्षा होनी चाहिए। बहरहाल हमारे साथ अभी BJP के विधायक Pawan Jaiswal हैं। पवन जी, किस रूप में देखते हैं Katihar की घटना को? पहले बात हुई कि Police के द्वारा गोली चलाई गई है, आप लोगों ने भी इस बातों को काफ़ी तूल दिया, आप लोगों की एक कोर कमेटी भी वहाँ पे गई, समीक्षा की, और अब लेकिन प्रशासन के द्वारा बयान आता है कि गोली आम आदमी के द्वारा चलाया गया था।
देखिए, सीधा संकेत है कि वहाँ के डीएम और एसपी का जो बयान आ रहा है, ये जदयू के द्वारा जो निर्देश दिया गया है, उनके प्रवक्ताओं के द्वारा, उनके नेताओं के द्वारा जो डायरेक्शन दिया गया है, उस दिशा में दिया गया बयान है। क्योंकि ये सरकार के फजीहत को से बचाने के लिए इस प्रकार का इलीगल बयान दे रहे हैं। सबसे पहले घटना घटा तो एफआईआर होना चाहिए था। अगर किसी असामाजिक तत्व ने गोली चलाया है तो सरकार किसकी है? सरकार आपकी है, Police आपका है, डीएम आपके, एसपी आप आपके हैं, तो इन्होंने जांच क्यों नहीं किया? ये तीन दिन बाद इनका बयान आता है। ये सरकार को फजीहत से बचाने के लिए राज्य में जो उपभोक्ताओं में, बिजली के उपभोक्ताओं में, आम लोगों में जो आक्रोश पनप रहा था, उसको दबाने के लिए इस प्रकार का बयान दिया गया है। देखिए, पटना की घटना में भी Police की वर्दी में जदयू के अवांछित तत्व शामिल होकर इस घटना को रूप देने का काम किए। जो दुहत्ती लाठी चल रहा था, ये Police के साथ साथ असामाजिक तत्व, जदयू के जो वैसे कुछ असामाजिक तत्व हैं, उसको शामिल करके ही घटना कराया गया। उसी प्रकार अगर वो कहते हैं कि पब्लिक था, गोली चलाया है, तो उसमें उनके लोग हो सकते हैं। पब्लिक पर दोषारोपण क्यों कर रहे हैं? अपने Police पर दोषारोपण क्यों नहीं कर रहे हैं कि इस प्रकार गोली चलाने की फायरिंग की नौबत क्यों आ गई? क्या हो गया था वहाँ? कोई हत्या हो गया था? फायरिंग की स्थिति क्यों पनप गई? और फायरिंग हो गई तो बचाने के लिए आप कह रहे हैं कि पब्लिक ने गोली चलाया है। ये Bihar सरकार का नाकामी है। Bihar सरकार अपने फजीहत को बचाने के लिए डीएमएसपी के पद का दुरुपयोग करके इस प्रकार का इलीगल बयान दे रहे हैं, जिससे राज्य की जनता का केवल सरकार से नहीं, अब अफसरों से भी विश्वास समाप्त हो जाएगा।
डीएम और एसपी खुद गए थे घटनास्थल पे कल, वहाँ का मुआयना उन्होंने किया और साफ तौर पे जो वहाँ की वीडियो निकलकर सामने आई है उसमें वो देखा जा रहा है कि दोनों मुआयना कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जो रेंज है जहाँ पे Police थी और जहाँ पे विरोध किया जा रहा था लोगों के द्वारा, वो काफ़ी डिस्टेंस में है, तो मतलब Police का रेंज वहाँ तक नहीं पहुँच सकता है।
ये ये
और जो वीडियो फुटेज जारी किया गया, यानी जो सीसीटीवी फुटेज जारी किया Police ने वहाँ से, उसमें दिखाया गया कि एक लोग जाते हैं और उनके जाने के बाद वहाँ पर भगदड़ मचती है, वो कहते हैं कि उन्हीं के द्वारा गोली चलाई गई है।
देखिए, पटना की घटना में भी जब विजय सिंह की मौत हुई थी तो पटना के घटना में भी यहाँ के डीएमएसपी फुटेज दिखा के गुमराह करने का प्रयास कर रहे थे। पहले फुटेज जारी कर दिए कि वो तो फलना रोड में थे, छज्जू बाग के रोड में उनको देखा गया है। Katihar की घटना होती है, वहाँ लोग मरते हैं तो आप फुटेज दिखा के गुमराह करते हैं। आप सच्चाई क्यों नहीं बयान करते हैं? फुटेज से क्या साबित होता है? आपने जो वीडियो दिखाया वो कहाँ का वीडियो है? वो Katihar में चला हुआ गोली है कि दूसरे जगह चला हुआ गोली है? इसका कौन सा प्रमाण है? क्यों Bihar की जनता को आप गुमराह कर रहे हैं? क्यों पत्रकारों को आप गुमराह कर रहे हैं? क्यों पदाधिकारी होकर आप जो है सरकार की शत प्रतिशत भाषा बोल रहे हैं? आपकी जिम्मेवारी है कि आप सही चीज़ को रखें। वो वीडियो, जिस वीडियो को आप दिखा रहे हैं वो वीडियो वहीं का था, इसका क्या प्रमाण है? जहाँ भी उग्र प्रदर्शन होता है वहाँ लोग रहते हैं, वहाँ हाथ में लाठी होता है, तोड़ फोड़ होता है, तो कहीं का वीडियो आप दिखा दे रहे हैं, कहाँ का वीडियो है? वहाँ का वीडियो है तो आप बजाबते बयान कीजिए ना, कौन आदमी था जिसने गोली चलाया? और डीएमएसपी के पास कौन सा मशीन है जो जांच कर रहे हैं, फॉरेंसिक जांच कर रहे हैं? ये तो फॉरेंसिक टीम ना जांच करेगा कि किस बोर का गोली चला, उस गोली का रेंज कितना था, जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आएगा उसमें किस बोर का गोली जो है मृतक को लगा हुआ है। इस प्रकार का इलीगल असंसदीय बात करके और पूरे राज्य की जनता को गुमराह कर देना बिल्कुल कहीं से ही पदाधिकारियों के लिए सही चीज़ नहीं है। सरकार के सानिध्य में काम करें, लेकिन सरकार के डायरेक्शन में बयान अगर गलत दे रहे हैं तो इससे जनता का विश्वास सरकार के साथ साथ पदाधिकारियों से भी समाप्त हो जाएगा और हम लोग इसका विरोध करेंगे।
तो निश्चित तौर पर जो घटना Katihar में घटी है, जिस तरह वहाँ पे गोली चली है, लेकिन संशय बना हुआ है। जिस तरह कल डीएम और एसपी का बयान जारी हुआ तो अब संशय बन गया है कि आखिर गोली किसने चलाई है। लेकिन BJP अभी भी अपने बातों पर अडिग है। BJP का कहना है कि गुमराह किया जा रहा है, प्रशासन अपनी नाकामयाबी को छिपाने की कोशिश कर रही है, इसीलिए गलत वीडियो फुटेज जारी किया है उन्होंने। प्रमाण क्या है कि जो फुटेज जारी किया गया है सीसीटीवी का, वो फुटेज वहीं का है। जदयू और आरजेडी के इशारों पर प्रशासन अपनी नाकामयाबी को छिपाने के लिए इस तरह का खेल खेल रही है। विश्वजीत आनंद, फर्स्ट Bihar, पटना।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.